नमस्कार, जय जोहार। और आज हम लोक प्रशासन की दूसरी कड़ी में हैं। पिछली कड़ी में हमने लोक प्रशासन से संबंधित जितनी भी अवधारणाएं थी उसको देखा और लोक प्रशासन में एक छोटा सा टॉपिक हमारा है छत्तीसगढ़ का प्रशासन। मैं आपको इसको समझाने का प्रयास करता हूं, एडमिनिस्ट्रेशन इन छत्तीसगढ़। सबसे पहली बात तो ये समझिए कि ये पॉलिटी से रिलेटेड मामला है, तो इसमें बहुत सारी चीजें आप वहां से कवर करेंगे, पॉलिटी के अंदर कवर करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं विधानसभा के संगठन की बात करूं तो विधानसभा और लोकसभा का जो संगठन है उसकी शक्ति है आप पॉलिटी के अंदर पढ़ते हैं। दूसरी चीज यदि मैं आपको बोलूं यहाँ पर उच्च न्यायालय के प्रारंभिक और अपीली क्षेत्राधिकार दिया हुआ है, यानी प्राइमरी एंड अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन। तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का जो अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन है आप किसके अंदर पढ़ते हैं बेटा? पॉलिटी के अंदर पढ़ते हैं। विधानसभा के स्पीकर की शक्ति, जो लोकसभा में स्पीकर की शक्ति होती है वही विधानसभा में स्पीकर की शक्ति होती है। धन विधेयक को धन विधेयक घोषित करना, regarding a money bill as a money bill. तो ये जो सारी चीजें हैं जहां जहां मैं आपको पॉइंट आउट किया हूं, इस सात प्रश्न आपको दिख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, एक दो तीन चार पांच और ये दो छह सात। तो इसमें से दो क्वेश्चन जो है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पॉलिटी से रिलेटेड, तीन क्वेश्चन यहाँ पर पॉलिटी से रिलेटेड है, ठीक है। बाकी प्रश्नों को यदि हम देखें देखेंगे छत्तीसगढ़ पंचायती राज के अंतर्गत ग्राम सभा को पूछ रहा है ये, ठीक है। इसके बाद आप देखें छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं पूछ रहा है, छत्तीसगढ़ का प्रशासनिक ढांचा पूछ रहा है, विधायिका और कार्यपालिका का पारस्परिक संबंध पूछ रहा है, ठीक है। तो आराम से हम डिस्कस करेंगे, एक एक चीज को समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले देखते हैं छत्तीसगढ़ की विधायिका और कार्यपालिका। आर्टिकल, अब मैं आपको केंद्र सरकार से रिलेट करके बता रहा हूं, आर्टिकल 79 केंद्र की विधायिका यानी लेजिस्लेचर ऑफ द सेंटर संसद के बारे में बताता है। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से संसद मिलकर के बनती है बेटा। आप एक फॉर्मूला याद रखना, बहत्तर से लेके 111 तक यदि आपको कुछ भी केंद्र सरकार में मिल रहा है, आपने इसमें प्लस करना है बेटा नवासी, 89, and you will get the formula for state government. राज्य सरकार का आपको प्राप्त हो जाएगा। केंद्र सरकार में नवासी प्लस करेंगे, राज्य सरकार का प्राप्त हो जाएगा। देखिए तो इसमें नवासी प्लस कर दो सर, नवासी प्लस कर दिए, नौ और नौ अट्ठारह, आठ और आठ सोलह। आर्टिकल एक सौ अड़सठ, आर्टिकल एक सौ अड़सठ किसके बारे में बात करता है? ध्यान से देखेंगे, आर्टिकल एक सौ अड़सठ बात करता है, आर्टिकल एक सौ अड़सठ बात करता है विधान मंडल की, यानी लेजिस्लेचर ऑफ द स्टेट की, जो किससे किससे मिलकर के बनता है, एक तो विधानसभा, दूसरा विधान परिषद और तीसरा गवर्नर। तो ये राज्य की विधायिका हो गई। और राज्य की जो विधायिका है आर्टिकल 168 के द्वारा बनती है। आप देखेंगे जो विधान परिषद है ये पूरे भारत में मात्र छह राज्यों में है, यूपी में है, बिहार में है, मध्य प्रदेश सॉरी महाराष्ट्र में है, कर्नाटका में है, आंध्र प्रदेश में है और तेलंगाना में। ये छह राज्यों में आपको विधान परिषद देखने को मिलेगी। इसके अलावा तीस विधानसभाएं हैं टोटल। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, तीस विधानसभाएं। इसमें मैं जम्मू कश्मीर को अभी नहीं ले रहा हूं, इसकी स्थिति अभी क्लियर है नहीं। तीस विधानसभा में मैंने अट्ठाईस राज्य ले लिए हैं और दो केंद्र शासित प्रदेश, दिल्ली और पुदुचेरी। इन दोनों के इन दोनों के यहाँ दिल्ली और पुदुचेरी में विधानसभा है। जहां भी विधानसभा होगी वहां एक कौन होगा? मुख्यमंत्री होगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री जो है, भले ही अभी जेल में है लेकिन मुख्यमंत्री तो है ही वो। दिल्ली और पुदुचेरी में अरविंद केजरीवाल। ध्यान से सुनना, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल, पुदुचेरी में रंगा स्वामी, ये दोनों चीफ मिनिस्टर हैं यहाँ पर। हमारे यहाँ टोटल तीस विधानसभाएं हैं बेटा। तीस विधानसभा में मात्र छह विधानसभाएं, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, इन छह राज्यों में विधानसभाओं के साथ विधान परिषद है, अदरवाइज नहीं है। तो याद रखेंगे, छत्तीसगढ़ की यदि मैं बात करूं, छत्तीसगढ़ की विधायिका कार्यपालिका को पूछता है तो छत्तीसगढ़ के विधानमंडल में अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के अंतर्गत विधानमंडल में एक तो विधानसभा है और दूसरा कौन है? राज्यपाल। ये छत्तीसगढ़ का विधानमंडल है। और जो छत्तीसगढ़ की विधानसभा है इसमें नब्बे विधायक आते हैं, नाइन्टी एमएलएस। पहले याद रखेंगे इक्यानवे विधायक हुआ करते थे, एक इसमें से एंग्लो इंडियन हुआ करता था जिसको एक सौ चौथे संविधान संशोधन अधिनियम 2019 से चौथा कर दिया गया, कहने का मतलब हटा दिया गया। तो एंग्लो इंडियन का प्रावधान नहीं है अब हमारे यहाँ। टोटल अब हमारे यहाँ नब्बे विधायक है। तो इस बात को लेकर के क्लियर रहेंगे, क्योंकि कुछ बुक्स में अभी अपडेट नहीं किया होता है, आप पुरानी बुक्स यदि पढ़ते हैं तो कंफ्यूज हो सकते हैं। राज्यपाल आप देखेंगे बेटा, राज्यपाल आर्टिकल नंबर 153 में दिया हुआ है। कितना आसान है देखो, आर्टिकल 52 प्रेसिडेंट के लिए, ठीक है, राष्ट्रपति के लिए। इसके एक आगे जोड़ना, एक पीछे जोड़ना, एक आगे जोड़ोगे एक हो गया, एक आगे पीछे जोड़ोगे एक सौ तिरपन। तो एक सौ तिरपन किसके लिए बेटा? राज्यपाल के लिए, गवर्नर के लिए, ठीक है। तो एक सौ तिरपन राज्यपाल के लिए, आर्टिकल बावन राष्ट्रपति के लिए, गवर्नर की यदि हम बात करें तो ये आर्टिकल एक सौ चौवन में लिखा हुआ है, राज्य की कार्यपालिका का क्या होता है? प्रमुख होता है। The governor is the head of the executive of the state. एक सौ तिरपन में राज्यपाल दिया हुआ है, एक सौ चौवन में राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख बताया इसे, और आर्टिकल एक सौ पचपन में राज्यपाल की नियुक्ति कही गई है, यानी अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर. तो जो राज्यपाल की नियुक्ति है बेटा, या अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर है, ये कौन करता है? सर याद रखना, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। सर क्यों? क्योंकि केंद्र सरकार का एजेंट कहलाता है राज्यपाल। राज्यपाल क्या कहलाता है? केंद्र सरकार का एजेंट कहलाता है। तो छत्तीसगढ़ में जो राज्यपाल है अभी विश्वभूषण हरिचंदन है, महामहिम राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है। इसके पहले अनुसुईया उइके जी थी, ठीक है। अब देखिए कोई भी बिल कैसे कानून बनेगा? जब वो विधानसभा में आएगा और जब उस पर राज्यपाल अपने हस्ताक्षर कर देंगे, एसेंट दे देंगे। भूपेश बघेल सरकार ने छिहत्तर परसेंट आरक्षण बिल लाया था, छिहत्तर परसेंट आरक्षण बिल।
76 परसेंट आरक्षण। और आप सभी को पता होना चाहिए कि आरक्षण संविधान के अनुसार दिया जाता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को कानूनों के प्रबंधन का अधिकार है, मैंने आपको बताया था। विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका यदि हम लोग बात करते हैं, विधायिका पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका की बात करते हैं तो न्यायपालिका का अर्थ क्या है? कानूनों का प्रबंधन करना, विधियों का प्रबंधन करना, यानी जो चीज संविधान के अनुसार है उसे संवैधानिक, जो नहीं है उसे असंवैधानिक। इंदिरा साहनी केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था 50 परसेंट से, क्या बोला था बेटा, 50 परसेंट से ज्यादा आरक्षण नहीं हो सकता, लेकिन यहां पर 76 परसेंट आरक्षण देने की बात कर रहे थे भूपेश बघेल। विधानसभा से तो बिल पारित हो गया, लेकिन राज्यपाल अनुसुईया उइके ने साइन नहीं किया, पॉकेट में डाल लिया, यानी पॉकेट वीटो का प्रयोग किया। एक शब्द होता है पॉकेट वीटो, जिसमें राज्यपाल पॉकेट में डाल करके भूल जाता है। कहने का मतलब यह है कि ये लूप होल है। क्या होता है, जब विधानसभा से राज्यपाल के पास कोई जाता है कानून साइन करने के लिए, ऑटोग्राफ के लिए, तो कोई समय सीमा निर्धारित नहीं है कि इतनी समय सीमा के अंदर आपको ऑटोग्राफ देना है, तो बहुत देर तक होल्ड भी किया जा सकता है। देश में एक व्यक्ति हुए ज्ञानी जैल सिंह, जिनका नाम था, राष्ट्रपति हुए, जिन्होंने डाकघर संशोधन विधेयक को पॉकेट वीटो का प्रयोग किया था। एकमात्र ऐसा केस हमको देश में देखने को मिलता है। राज्य में हमको पॉकेट वीटो का केस राज्यपाल महामहिम अनुसुईया उइके जी के द्वारा देखने को मिला था। ठीक है, देखेंगे विधानमंडल की स्थापना मैंने बताई 168 से, राज्यपाल की नियुक्ति 155 से। हमारे यहाँ 90 विधायक 90 विधानसभा क्षेत्रों से चुने जाते हैं, जिसमें 91st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 के द्वारा, जैसा मैंने पहले भी बताया था और एक बार फिर से बता रहा हूं, इक्यानवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा 90 का 15 परसेंट यानी 13 से ज्यादा हमारे यहाँ मंत्री हो नहीं सकते। वर्तमान में हमारे यहाँ कितने मंत्री हैं? 12 मंत्री हैं। तो देखिए विधायिका से ही किसका निर्माण हो रहा है बेटा? कार्यपालिका का निर्माण हो रहा है। विधायिका विधायिका से ही कार्यपालिका का निर्माण हो रहा है। Legislature is making the executive. ठीक है, अब देखेंगे आप यदि विष्णुदेव साय जी को, तो ये कुनकुरी विधानसभा क्षेत्र से हैं। इनके पास कौन कौन से मंत्रालय हैं? तो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, सामान्य प्रशासन, खनिज एवं ऊर्जा, मिनरल एंड एनर्जी, तो ये मंत्रालय इनके पास में है। आप उप मुख्यमंत्री में देखें तो अरुण साव, ये लोरमी विधानसभा से हैं। इनके पास क्या क्या है बेटा? इनके पास है पीडब्ल्यूडी, पीएचई, लोक निर्माण विभाग, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी, हमारे कानून मंत्री भी यही हैं, विधि मंत्रालय, और सबसे बड़ी बात नगरीय प्रशासन इनके पास है, रूरल एडमिनिस्ट्रेशन। आप दो चीज पढ़ते हैं, पंचायती राज और नगरीय निकाय, तो नगरीय प्रशासन इनके पास है। एक और उप मुख्यमंत्री हमारे यहाँ कौन? विजय शर्मा, जो कहाँ से हैं? कवर्धा से। और इनके पास कौन कौन सा मंत्रालय है? इनके पास है होम मिनिस्ट्री यानी गृह मंत्रालय, गृह मंत्रालय, गृह एवं जेल मंत्रालय इनके पास में, पंचायती राज इनके पास में है, पंचायती राज इनके पास में है। ठीक है, साथ ही साथ आप देखेंगे कि होम मिनिस्ट्री और पंचायती राज के साथ साथ तकनीकी शिक्षा की यदि मैं बात करूं, टेक्निकल एजुकेशन की मैं बात करूं, तकनीकी शिक्षा और रोजगार, वो भी किसके पास में है आपका? विजय शर्मा जी के पास में है। ठीक है, तो ऐसे आपको कुछ मंत्रियों का नाम लिख देना है। ओपी चौधरी जी को आपको जानना चाहिए जो रायगढ़ से हैं, जिनके पास में वित्त मंत्रालय है, ये सबको पता है, वित्त मंत्रालय है, फाइनेंस मिनिस्टर है, तो यही आपका बजट पेश करेंगे। लेकिन साथ ही साथ इनके पास आवास और पर्यावरण भी है, आवास और पर्यावरण। नारायणपुर अबुझमाड़ से आने वाले केदार कश्यप जी जो अनुसूचित जनजाति सीट से आते हैं, ये हमारे वन मंत्री हैं। टंकराम वर्मा जो बलौदा बाजार से आते हैं, ये हमारे राजस्व मंत्री हैं, यही हमारे खेल मंत्री भी हैं, ठीक है। दयाल दास बघेल ये नवागढ़ से आते हैं, ये हमारे फूड एंड सप्लाईज मिनिस्टर्स हैं, खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्रालय। लक्ष्मी राजवाड़े, ठीक है, जो हमारी एकमात्र महिला विधायक जो कि मंत्री बनी है, मतलब महिला विधायक तो और भी हैं, एकमात्र महिला विधायक जो मंत्री बनी, भटगांव निर्वाचन क्षेत्र से आती हैं और सबसे युवा विधायक भी बेटा, इकतीस साल में विधायक बनी और महिला और बाल विकास मंत्रालय इनको दिया गया है। तो ऐसे मंत्रालयों का नाम आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। विधायिका और कार्यपालिका छत्तीसगढ़ की आपको यहाँ पर याद रखना है। फिर आपको यह जानना है कि विधायिका कार्यपालिका पर कैसे नियंत्रण लगाती है, तो ग्यारह से बारह बजे तक प्रश्नकाल होता है, ठीक है। अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है। तो ये दो चीजें आप याद रखेंगे, है ना, संसदीय नियंत्रण के अंतर्गत किस प्रकार से नियंत्रण करने का प्रयास किया जाता है। तो विधायिका और कार्यपालिका को आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो आप देखते हैं केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बाद हम स्थानीय स्तर पर उतरेंगे। कहने का मतलब हम लोग किसकी बात करेंगे, छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की बात करेंगे। तो याद रखेंगे अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्या, लोक प्रशासन के अंदर छत्तीसगढ़ का पंचायती राज। एक भी टॉपिक छोड़ेंगे नहीं बेटा, छत्तीसगढ़ का पंचायती राज। जो भी लिमिटेड टाइम है हमारे पास में, उसमें बहुत बढ़िया तरीके से आप हमारे साथ बने रहिए। यदि आपको लगता है कि थोड़ा सा चीजें ज्यादा बताई जा रही हैं और थोड़ा सा आप और अच्छे से सुनना चाहते हैं, तो थोड़ा सा कई बार होता है ना कि धीरे धीरे चल, चीजें चलती रहती हैं तो उसको अपन फास्ट कर लेते हैं, तो थोड़ा सा आप स्लो भी करके देख सकते हैं ताकि और बढ़िया तरीके से नोट्स बना पाए, खासकर उन बच्चों के लिए जो इस बार Mains दे रहे हैं। छत्तीसगढ़ का पंचायती राज एक भी चीज नहीं छोड़ूंगा बेटा, ध्यान से देखना। छत्तीसगढ़ का जो पंचायती राज है वो आता है छत्तीसगढ़ पंचायती राज एक्ट 1993 से। ध्यान से देखना, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे आता है, जिसने भाग नौ में पंचायतों को जोड़ करके संवैधानिक दर्जा दिया। तो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया, संवैधानिक दर्जा दिया। संवैधानिक दर्जा देने का मतलब है कि संविधान में बाईस भाग हैं, बाईस भागों में से किसी भी एक भाग में जोड़ करके उसे संवैधानिक दर्जा दिया जा सकता है। पंचायतों को भाग नौ में संवैधानिक दर्जा दिया गया। गांव में कथे ना ए वो सुना था, आर्टिकल 243 ए से लेकर 243 ओ, याद रहेगा बेटा, ए वो 243 ए से लेकर के ओ तक संवैधानिक दर्जा दिया गया तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे से, ठीक है। छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम जो है वो आप देखेंगे मध्य प्रदेश पंचायती राज अधिनियम से आता है, क्योंकि आपके मन में एक बात तो आ रही होगी कि सर छत्तीसगढ़ तो बना ही नहीं था नाइनटीन नाइंटी थ्री में, बिल्कुल नहीं बना था बेटा, लेकिन याद रखो छत्तीसगढ़ उस समय दक्षिण पूर्वी हिस्सा था किसका, मध्य प्रदेश का। और मध्य प्रदेश में 1993 में लागू हुआ। याद रखना बेटा, मध्य प्रदेश और उस समय हमारा छत्तीसगढ़ भी साथ में था, इसलिए मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ बड़ा गौरवान्वित होता है क्योंकि उन्होंने पूरे देश में सबसे पहले पंचायती राज को अपने यहाँ लागू किया। तो सबसे पहला स्टेट मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ है जिसने पंचायतों को संवैधानिक दर्जा मिलने के बाद पंचायतों को लागू किया। छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम, जिसमें पंद्रह अध्याय हैं। देखिए मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, पंद्रह अध्याय, ठीक है। पांच में एक माइनस करो बेटा, चार। हाँ सर, चार अनुसूचियां हैं, चार शेड्यूल्स हैं। और देखो यहां पर प्लस करूंगा मैं, एक और तीन दो पांच करूंगा तो तीन दो पांच मतलब एक सौ बत्तीस धाराएं। यहां तक ना संविधान में अनुच्छेद होते हैं, संविधान में अनुच्छेद होते हैं, भाग नौ में आर्टिकल 243 ए से लेकर ओ तक, ये संविधान की बात कर रहा हूं। और कोई भी अधिनियम बनता है, फिर मैंने कहा ना संवैधानिक और सांविधिक, ये संवैधानिक मामला है जहां पर कॉन्स्टिट्यूशन की बात की जा रही है, ये सांविधिक मामला है जहां पर कानून की बात की जा रही है। यहां पर छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे से अध्याय कितने हैं, पंद्रह, माइनस करोगे कितना आएगा, चार, एक सौ बत्तीस धाराएं। याद रखना किसी संविधान की यदि मैं बात करूं तो वहां पर होती हैं क्या, अनुच्छेद, और अधिनियम की बात करूं तो वहां पर होती हैं क्या, धाराएं, एक सौ बत्तीस धाराएं। तो क्या सर छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की विशेषता पूछा है यहां पर, तो क्या हमको पूरी एक सौ बत्तीस धाराएं बतानी पड़ेंगी? बेटा एक सौ बत्तीस धाराएं बताओगे तो एक सौ पच्चीस शब्दों में खाली धाराएं लिखते रह जाओगे। याद रखना यहां पर आपको विशेषता बतानी है और इस विशेषता को हम समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले एक क्वेश्चन ग्राम सभा से भी आया है, तो वहीं से शुरू करते हैं, ग्राम सभा से, ग्राम सभा से, ठीक है। देखिए छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की धाराओं के माध्यम से मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की दो धाराएं इससे रिलेटेड हैं, एक है धारा छह और एक है धारा सात। यह है ग्राम सभा की बैठक, ग्राम सभा की बैठक, और यह है ग्राम सभा की शक्तियां, धारा छह और सात। यही क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है यहाँ पर, आप देखेंगे क्वेश्चंस को हम लोग लेते हुए ही चल रहे हैं साथ ही साथ कि भैया जो ग्राम सभा है, है ना, छत्तीसगढ़ की जो क्या है ग्राम सभा है, उसका संगठन और शक्तियों के बारे में बताइए। ग्राम सभा की संगठन शक्ति और स्थिति का परीक्षण करिए, ठीक है। तो यहां पर आप देखिए ग्राम सभा की हम लोग बात कर रहे हैं और ग्राम सभा धारा छह और सात में दी हुई है। ग्राम सभा की बैठक, ग्राम सभा की बैठक। ग्राम सभा दो प्रकार की ग्राम सभा होती है, एक होती है नॉर्मल ग्राम सभा, नॉर्मल ग्राम सभा, एक होती है शेड्यूल्ड ग्राम सभा। एक होती नॉर्मल ग्राम सभा, एक होती शेड्यूल्ड ग्राम सभा। नॉर्मल ग्राम सभा में लगभग लगभग सभी वर्गों का अनुपात बराबर होता है। अनुसूचित ग्राम सभा में 50% से ज्यादा अनुसूचित जनजाति के लोग होते हैं, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, जो अनुसूचित ग्राम सभा है वहां ग्राम सभा की जब बैठक होगी तो कोरम, कोरम यानी गणपूर्ति, कितने लोग मिनिमम चाहिए बैठक शुरू करने के लिए? यहां याद रखना बेटा एक बटा तीन, यानी यदि तीस लोग हैं, तीस लोग हैं तो दस लोग चाहिए, तीस लोग हैं तो दस लोग चाहिए बैठक शुरू करने के लिए। नॉर्मल ग्राम सभा में एक बटा दस से भी काम चल जाएगा, यानी तीस लोग हैं तो तीन से भी काम चल जाएगा। आप देखो एग्जाम्पल से समझना, यदि तीस लोग हैं टोटल तो यहाँ तीन से काम चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर दस लोग होंगे तब बैठक शुरू होगी, क्योंकि नॉर्मल ग्राम सभा है और ये अनुसूचित ग्राम सभा है, तो अनुसूचित ग्राम सभा के अंदर रिप्रेजेंटेशन ज्यादा होना चाहिए, प्रतिनिधित्व ज्यादा होना चाहिए। तो मेरी बात यहाँ पर आप समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो नॉर्मल ग्राम सभा में आप देखेंगे तो कितना है, एक बटा दस है कोरम की यदि मैं बात करूं, और शेड्यूल ग्राम सभा में आप देखेंगे तो कितना है, एक बटा तीन है, ठीक है। अब देखेंगे कि ग्राम सभा की बैठक हो गई। नॉर्मल ग्राम सभा में बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, सरपंच करता है। नॉर्मल ग्राम सभा में बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, सरपंच करता है। और यदि आप देखें शेड्यूल ग्राम सभा में तो बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, शेड्यूल ट्राइब का एक व्यक्ति करता है, अनुसूचित जनजाति का एक व्यक्ति करता है, जो उस समय सभा में उपस्थित हो, जो उस समय सभा में उपस्थित हो और जो उस समय ग्राम सभा के द्वारा चुना गया। तो एक ग्राम सभा के द्वारा उस समय निर्वाचित होना चाहिए। तो इस चीज को आप याद रखेंगे। यहां क्या हो गया बेटा, कोरम एक बटा दस, यहां क्या हो गया एक बटा तीन। यहां सरपंच अध्यक्षता करेगा बैठक की, लेकिन यहां कौन करेगा, अनुसूचित जनजाति का व्यक्ति करेगा। याद रखना ग्राम सभा की जो शक्ति दी हुई है वो शक्ति है एक्चुअल में सामाजिक अंकेक्षण, है ना, सोशल ऑडिट। तो ग्राम सभा जो है बेटा वो सोशल ऑडिट करती है पंचायत के कार्यों का। तो आप रख, याद रख सकते हैं बावा, बावा तो बजट के बारे में चर्चा करेगी, ठीक है, अकाउंट ऑडिट, ठीक है, जो ग्राम पंचायत के कार्य हैं वर्क्स, और एनुअल एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट, वार्षिक प्रशासनिक प्रतिवेदन। तो देखिए बावा, बजट, अकाउंट ऑडिट, वर्क और administrative report, annual administrative report, वार्षिक प्रशासनिक प्रतिवेदन, इन सब का सोशल ऑडिट करने का काम किसका है, ग्राम सभा का। याद रखेंगे शेड्यूल्ड ग्राम सभा के लिए छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की धारा एक सौ उनतीस में अलग से प्रावधान दिया हुआ है, ठीक है। मैंने आपको यहां पर ग्राम सभा की बैठक जो बताई है ये नॉर्मल ग्राम सभा के बारे में बताया बेटा, साथ ही साथ रिलेट करके मैंने आपको बताया ये धारा एक सौ उनतीस में अनुसूचित ग्राम सभा के बारे में भी दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए यहां से अपन आगे बढ़ते हैं तो छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम अपन देख रहे हैं। इसके बाद यदि अपन आगे बढ़े बेटा तो हम लोग धारा अट्ठारह की बात करते हैं, धारा के माध्यम से ही पंचायती राज की विशेषताओं को समझने का प्रयास करते हैं। धारा अट्ठारह, देखिए धारा अट्ठारह कहती है कि यदि सरपंच का पद खाली हो जाए, जैसे राष्ट्रपति का पद खाली होता है तो सरपंच का पद खाली हो जाए तो उसकी जगह पर स्थानापन्न सरपंच बैठेगा। इंग्लिश में इसको रिप्लेसमेंट सरपंच बोलते हैं, स्थानापन्न सरपंच। और छह माह से ज्यादा ये बैठ नहीं सकता। कहने का मतलब यह है कि फिर नए चुनाव होंगे जिसमें नया सरपंच चुना जाएगा। ठीक है, देखिए ग्राम पंचायत में, जनपद पंचायत में और जिला पंचायत में यदि आप देखें तो ग्राम पंचायत में मिनिमम 10 से 20 वार्ड हो सकते हैं मैक्सिमम, मिनिमम 10 से 25 वार्ड हो सकते हैं मैक्सिमम, मिनिमम 10 से 35 वार्ड हो सकते हैं मैक्सिमम। यहां से जो चुने जाएंगे उनको कहा जाएगा पंच, यहां से जो चुने जाएंगे उनको कहा जाएगा जनपद सदस्य, यहां से जो चुने जाएंगे उनको कहा जाएगा जिला पंचायत सदस्य। ठीक है, तो पंच, जनपद सदस्य और जिला पंचायत सदस्य, जिनका कैसा निर्वाचन होता है बेटा? डायरेक्ट निर्वाचन होता है, डायरेक्ट इलेक्शन होता है। ठीक है, तो पंच, जनपद सदस्य और जिला पंचायत सदस्य, इनका डायरेक्ट इलेक्शन हो रहा है। अब ये तीनों अपने अपने जगह से, यहां से चुनेंगे उप सरपंच को, यहां से चुनेंगे जनपद उपाध्यक्ष को, यहां से चुनेंगे जिला उपाध्यक्ष को। कहने का मतलब जो डेप्यूटी हेड्स हैं यानी उप प्रमुख हैं ग्राम पंचायत के, जनपद पंचायत के और जिला पंचायत के, इनको कौन चुनेंगे? सदस्य अपने में से चुनेंगे। यानी इनका निर्वाचन कैसा होता है बेटा? इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। ठीक है, लेकिन अभी मैंने आपको बताया एक व्यक्ति के बारे में जिसका नाम है सरपंच। याद रखना सरपंच जैसा कोई नहीं, क्योंकि सरपंच एकमात्र प्रमुख है। प्रमुख, यहां मैंने उप प्रमुखों की बात की है, उप सरपंच, जनपद उपाध्यक्ष, जिला उपाध्यक्ष। इसके अलावा जनपद और जिला में जो अध्यक्ष होते हैं उनका निर्वाचन भी कौन करते हैं? सदस्य करते हैं। यानी इनका भी निर्वाचन कैसा होता है बेटा? अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है। तो याद रखना पूरे पंचायती राज में और पूरे नगरीय निकाय में एक ही व्यक्ति है जो कौन है? सरपंच, जिसका निर्वाचन कैसा होता है? जो प्रमुख है, जो प्रमुख व्यक्ति है, जो हेड व्यक्ति है। बाकी सभी जगह के हेड आप देख लो, चाहे जनपद पंचायत के अध्यक्ष देख लो, चाहे जिला पंचायत का अध्यक्ष देख लो, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम का देख लो, सबका निर्वाचन अप्रत्यक्ष होता है। बस सरपंच का कैसा होता है? प्रत्यक्ष होता है। इसलिए जब सरपंच का पद खाली होता है तो स्थानापन्न सरपंच को छह महीने से ज्यादा बैठा नहीं सकते और उसके अंदर नया चुनाव होना चाहिए, जो सरपंच का निर्वाचन प्रत्यक्ष होता है। ठीक है, तो पूरे पंचायत में यदि आप देखो तो पंच हो गया, जनपद सदस्य हो गया, जिला सदस्य हो गया, ये तीन तो सदस्य हो गए, और प्रमुख के रूप में इकलौता यानी सरपंच, जिसका निर्वाचन क्या होता है? प्रत्यक्ष होता है। बाकी हो गया उप सरपंच हो गया, जनपद उपाध्यक्ष, जिला उपाध्यक्ष, जिला अध्यक्ष और जिला उपाध्यक्ष, इन सब का निर्वाचन कैसा होता है? अप्रत्यक्ष होता है। ग्राम पंचायत के लिए मिनिमम पॉपुलेशन होनी चाहिए एक हजार, जनपद पंचायत के लिए मिनिमम पॉपुलेशन होनी चाहिए पचास हजार और जिला पंचायत के लिए मिनिमम पॉपुलेशन होनी चाहिए पांच लाख। इस बात को आप याद रखेंगे। अब ध्यान से सुनेंगे, धारा 21 लिख रहा हूं मैं यहां पर, सात कदम चलना मेरे साथ, सात सात चलना, सात कदम 28 पे पहुंचेंगे, फिर सात कदम चलना मेरे पास 35 पे पहुंचेंगे। सर हम लोग पढ़ क्या रहे हैं? सर हम लोग पढ़ रहे हैं छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की विशेषताएं, जो आपको यहां पर 10 नंबर में लिखने के लिए आया है 2018 में। और ग्राम सभा को हमने देखा था यहाँ पर, और ग्राम सभा आपको लिखने के लिए कितने नंबर में आया था? आठ नंबर में। तो ग्राम सभा को हमने डिटेल में इसलिए पढ़ा, छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की विशेषता उसकी धाराओं के साथ देख रहे हैं ताकि क्वेश्चंस में क्वालिटी आ सके, क्वेश्चंस में दम हो। इक्कीस, अट्ठाईस और पैंतीस। बेटा याद रखना ये जो प्रमुख होते हैं ना और उप प्रमुख, यानी सर आप समझ गए होंगे, यहां मैं सरपंच और उप सरपंच की बात कर रहा हूं, यहां जनपद अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात कर रहा हूं, यहां जिला अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात कर रहा हूं। कहने का मतलब यह है कि 21, 28 और 35 में यहां ग्राम पंचायत के प्रमुख उप प्रमुख यानी सरपंच और डिप्टी सरपंच उप सरपंच की मैं बात कर रहा हूं। यहां जनपद पंचायत के कौन अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की मैं बात कर रहा हूं, यानी the chairman and deputy chairman of जनपद पंचायत। और यहां जिला पंचायत के जिला पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात कर रहा हूं, यानी हेड एंड डेप्यूटी हेड की बात कर रहा हूं। याद रखना यहां उप प्रमुख और प्रमुख दोनों को, यहां ग्राम पंचायत 21 में सात कदम चलेंगे 28, फिर सात कदम चलेंगे 35। यहां प्रमुख और उप प्रमुख को हटाया जा सकता है अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा। तो याद रखना बेटा अविश्वास प्रस्ताव, तो यहां भी अविश्वास प्रस्ताव आता है। देखे थे आप, विधायिका भी अविश्वास प्रस्ताव ला सकती है कार्यपालिका के लिए, यहां भी अविश्वास प्रस्ताव नो कॉन्फिडेंस मोशन आ सकता है इक्कीस, अट्ठाईस और पैंतीस में, इक्कीस, अट्ठाईस और पैंतीस में। साथ साथ चले बेटा मेरे, साथ साथ दो दो कदम और चलना सर, दो चलोगे सैंतीस पे, दो चलोगे उनतालीस पे, सैंतीस और उनतालीस, सैंतीस में पंचायत अधिकारियों का इस्तीफा है, थर्टी नाइन में क्या है इनका निलंबन, और चालीस में इनको पद से हटाया जा सकता है। ठीक है, तो सैंतीस में देखो यहां सात सात कदम चले थे, सात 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 दो दो कदम और चलोगे, सैंतीस और उनतालीस इस्तीफा और निलंबन, चालीस में पद से क्या है बेटा हटाना है। और याद रखना इक्कीस के साथ मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, पूरे पंचायती राज और नगरीय निकाय में दो व्यक्ति हैं, कौन कौन, सरपंच और पंच, जिनको वापस बुलाया जा सकता है रिकॉल, कि भैया अब तुमसे ना हो पाएगा। तो याद रखना रिकॉल सिर्फ सरपंच और पंच, रिकॉल सिर्फ सरपंच और पंच, और अविश्वास प्रस्ताव सरपंच उप सरपंच, जनपद अध्यक्ष उपाध्यक्ष, जिला अध्यक्ष उपाध्यक्ष, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस, और दो दो चलेंगे तो इस्तीफा और निलंबन, और चालीस में पद से क्या है हटाना है। इसके बाद यदि आप देखेंगे तो आएगी धारा तिरपन एक। इतनी सारी मैं आपको धाराएं याद करा दूंगा कि आप आराम से विशेषता लिख पाएंगे दस नंबर में, आठ नंबर में, चार नंबर में। धारा तिरपन एक बेटा ध्यान से सुनना, धारा तिरपन एक पंचायतों की शक्तियों से संबंधित है, और पंचायतों की जो शक्तियां हैं, है ना, उनको राज्य सरकार द्वारा दी गई हैं, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दी गई हैं, इसलिए पंचायती राज राज्य सूची का विषय है। और कितने विषय हैं यहाँ पर पंचायतों से संबंधित? उनतीस विषय हैं, ट्वेंटी नाइन सब्जेक्ट्स हैं, ट्वेंटी नाइन सब्जेक्ट्स। ठीक है, इसके बाद धारा साथ साथ चले थे फिर एक बार धारा सतहत्तर एक, इसमें पंचायतों के अनिवार्य कर हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था, ध्यान से सुनना यहां पर मेरी बात, मैंने बताया था छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की यदि मैं बात करूं तो यहां पर पंद्रह अध्याय, एक सौ बत्तीस धाराएं और चार अनुसूचियां हैं। अनुसूचियां क्या होती हैं? संविधान की बात करूं तो अनुसूचियां, संविधान की बात करूं तो अनुसूचियां अनुच्छेदों का विस्तार होती हैं, और यदि यहां बात करूं तो अनुसूचियां धाराओं का विस्तार होती हैं। यानी सतहत्तर एक जो है बेटा ये शेड्यूल वन या अनुसूची एक से जुड़ा हुआ है। फिर धारा सतहत्तर दो जिसमें पंचायतों के वैकल्पिक कर हैं, वैकल्पिक मतलब जरूरी नहीं है लगाना, वैकल्पिक कर, ऑप्शनल टैक्स, ठीक है, ये शेड्यूल टू से संबंधित है। ये जनरली जल से रिलेटेड कर है, वाटर, ये अनिवार्य कर छह हैं टोटल, ठीक है। फिर शेड्यूल थ्री के मैं बात करता हूं तो ये धारा सतहत्तर तीन तो हो नहीं सकता, तो धारा सतहत्तर प्लस तीन यानी धारा अस्सी, एक नंबर की कमाई, दो नंबर की कमाई और तीन, तो धारा अस्सी, धारा अस्सी में पंचायतों की फीस दी हुई है, शुल्क दिए हुए हैं। और याद रखना शेड्यूल फोर मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूं, देखो धारा तिरपन से रिलेटेड है बेटा शेड्यूल फोर, शेड्यूल फोर जुड़ा हुआ है किससे? धारा तिरपन एक से, जिसमें पंचायतों की शक्तियां दी हुई हैं, यानी जो राज्य सरकार उनको प्रदान करती है उनतीस विषयों पर। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ। अब एक आर्टिकल और याद कर लो, धारा अट्ठासी, जिसमें पंचायतों की जांच के बारे में बात की गई है। पंचायतों की जांच याद रखना, जो पंचायतों की जांच है, इनके जो मामले हैं ये न्यायालय में नहीं जाते, ये न्यायालय में नहीं जाते, ठीक है। तो कहां जाएंगे सर? थ्री डी मॉडल याद करवा दो। देखो बेटा थ्री डी मॉडल, एक ग्राम पंचायत, ये जनपद पंचायत और ये जिला पंचायत, ये तीनों में आपको थ्री डी मॉडल याद रखना है। यहां डीसी, यहां डीएम और आखिरी में खिंचवा लो डीपी। कहने का मतलब जो भी ग्राम पंचायत के मामले होंगे उनको डिप्टी कलेक्टर यानी आप क्या बनोगे, एसडीएम, आप जांच करोगे बेटा, इसलिए आपको पंचायती राज पढ़ाया जा रहा है। दूसरी चीज जनपद पंचायत, डीएम मतलब कलेक्टर जांच करेगा जनपद पंचायत के मामलों की। और याद रखना डायरेक्टर पंचायत यानी संचालक पंचायत जिला पंचायत के मामलों की क्या करेगा यहां पर, जांच करेगा, ठीक है। तो ये पंचायती राज से संबंधित प्रावधान थे। धारा अट्ठासी हमने देखा, धारा सतहत्तर एक, सतहत्तर दो, अस्सी धारा। अब देखो एक बार मैं रिवीजन करवा देता हूं आपको। धारा छह और सात में हमने ग्राम सभा के बारे में बैठा देखा बेटा, धारा एक सौ उनतीस अनुसूचित ग्राम सभा के बारे में हमने देखा, ठीक है। धारा 18 सरपंच हट जाएगा तो स्थानापन्न सरपंच होगा, पांच साल के लिए चुना जाता है, ठीक है। उसके बाद 21, 28 और 35, 21 से सात कदम फिर सात कदम, ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला पंचायत, प्रमुख और उप प्रमुख के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव। 21 ए में रिकॉल खाली दो लोगों का होता है, सरपंच और पंच, दो दो कदम और चलना है। 35 से सैंतीस में इस्तीफा, उनतालीस में निलंबन, पद से।
हटाना 40 में दिया हुआ है। तिरपन एक जो शेड्यूल फोर से रिलेटेड है, चार शेड्यूल है, पंचायतों की शक्तियां जो उनतीस विषयों पर राज्य सरकार द्वारा दी गई हैं। सतहत्तर एक में अनिवार्य कर एक नंबर की कमाई, सतहत्तर दो में दो नंबर की कमाई, तो वैकल्पिक कर कभी देना है तो दोगे, नहीं देना है तो नहीं दोगे, और तीन नंबर की कमाई होती नहीं तो सतहत्तर और तीन अस्सी पंचायतों के फीस और शुल्क जो शेड्यूल तीन से रिलेटेड है। ऐसे चार यहां पर अनुसूचियां आपको याद हो गई हैं। तो इतने सारे आपको चीजें याद हो गई। आखिरी में डीसी, डीएम, डीपी यानी एसडीएम ग्राम पंचायत के मामलों की जांच करेगा, कलेक्टर जनपद पंचायत के मामलों की जांच करेगा और संचालक पंचायत जिला पंचायत के मामलों की जांच करेगा। तो यहां पर याद रखना धारा अट्ठासी पंचायतों की जांच से संबंधित है। तो इतने सारे प्रावधान आप लिखोगे, कहां आप आराम से दस नंबर में आप देख सकते हैं। इतने सारे प्रावधान लिख दिए आपने, इतनी सारी चीजें आपने लिख दी, इतनी सारी विशेषताएं लिख दी, तो ये मोर देन इनफ है आपके लिए यहाँ पर। और यहीं पर मैं अपने लेक्चर का अंत करता हूं। किसी भी प्रकार की दुविधा के लिए, किसी भी प्रकार की तकलीफ के लिए आप मेरे नंबर पे सीधा व्हाट्सएप कर सकते हैं, seven triple nine six one six zero nine eight ये मेरा नंबर है। आप सीधा यहाँ पर कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और Competition Community की तरफ से कभी भी आपको कोई भी जरूरत पड़े आप बिल्कुल रीच कर सकते हैं। ऑल द बेस्ट। अगले लेक्चर्स में हम लोग मिलेंगे इकोनॉमी और पेपर सेवन के। जब तक जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़। Thank you.